ओम श्री साई राम धर्म वाहिनी, अध्याय ग्यारह। भक्ति। हिंदू धर्म में यथा निर्धारित आध्यात्मिक प्रगति के सिद्धांतों और पद्धतियों के अनुसार संपूर्ण धार्मिक विकास युग को तीन कालों में वर्गीकृत किया गया है। पहला, वैदिक काल, जिसमें कर्म या अनुष्ठानों पर बहुत महत्व दिया गया। दूसरा, उपनिषद काल, जिसमें अन्य साधनों की अपेक्षा ज्ञान पर अधिक बल दिया गया। तीसरा, पुराण काल, जिसमें भक्ति को सर्वोपरि समझा गया। वैदिक साहित्य में संहिताएँ, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद हैं, जिसमें से प्रथम तीन अर्थात संहिताएँ, ब्राह्मण और आरण्यक ग्रंथ कर्म की विधियों पर प्रकाश डालते हैं और ये कर्मकांड के नाम से प्रसिद्ध हैं और उपनिषद ज्ञान से संबंधित हैं, इसलिए वे ज्ञान कांड कहलाते हैं। वेद संहिताओं में दिए हुए मंत्र समूह इंद्र, अग्नि, वरुण और रुद्र आदि देवताओं का गुणानुवाद करने वाले स्तोत्रों से परिपूर्ण हैं। प्राचीन काल में आर्य इन मंत्रों से उक्त देवताओं की पूजा करते थे, बलिदान करते थे तथा अन्य धार्मिक कृत्य और अनुष्ठान करते थे और इस प्रकार इन देवताओं का अनुग्रह प्राप्त करके अपनी इच्छाओं को संतुष्ट करते थे और सुख शांति में जीवन व्यतीत करते थे। उन्होंने यह पूर्ण रूप से समझ लिया था कि परम सार व तत्व परमात्मा केवल एक ही है। वे ये भी जानते थे कि इस परम तत्व परमात्मा के अनेकों नाम और रूप हैं। वह विविध रूपों में और भिन्न भिन्न नामों से भासमान होता है। ऋग्वेद के बहुत से मंत्रों में इस तथ्य का स्पष्ट रूप से वर्णन किया गया है। एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, अग्निम यमम मातरिश्वान माहुः। एक सत को विद्वान अनेकों नाम से कहते हैं, अग्नि, यम, मातरिश्वा आदि। यह ब्रह्म जो एक है, अन्य कोई नहीं। ऋग्वेद में हिरण्यगर्भ, प्रजापति, विश्वकर्मा पुरुषों के रूप में वर्णित है। हिरण्यगर्भ सूक्त और पुरुष सूक्त इस दिव्य दर्शन के शास्त्रीय उदाहरण हैं।
प्राचीन आर्यों के रहन सहन की विधि को धर्म नाम से अभिहित किया गया है। इसे यज्ञ भी कहा जा सकता है। वे अपनी दैनिक साधनाओं को धार्मिक कृत्यों, अनुष्ठानों, पूजा, गुणानुवाद, त्याग और समर्पण के रूप में व्यक्त करते थे। इस प्रकार वे भक्ति में जीवन व्यतीत करते थे। संहिताओं में भक्ति शब्द नहीं मिलता है। वह न सही श्रद्धा शब्द तो मिलता है। श्रद्धा यज्ञ समिध्यते, श्रद्धा हूयते हविः। श्रद्धां भागस्य भूर्दा निवस्सा वेद यामसी। श्रद्धा से ही त्याग रूपी अग्नि प्रज्वलित और पुष्ट होती है। मात्र श्रद्धा के माध्यम से ही आहुतियाँ उन देवताओं तक पहुँचती हैं जिनका आह्वान किया जाता है। श्रद्धा पूजा का सर्वोच्च रूप है। हम श्रद्धा की प्रशंसा और सराहना करें। समझ लो, श्रद्धा की शक्ति कितनी महान है। वैदिक काल की सरल और स्वाभाविक साधनाएँ धीरे धीरे जटिल होती गई और धार्मिक कृत्यों, अनुष्ठानों और औपचारिक नियमों में अत्यधिक वृद्धि होने के कारण ये साधनाएँ बहुत ही कठिन और चकरा देने वाली बन गई। समय गुजरने के साथ यह बताया गया कि यज्ञ और होम ही धर्म है। इस प्रकार के अनुष्ठान करने से ही स्वर्ग की प्राप्ति हो सकती है। हालाँकि यज्ञ वास्तव में ईश्वर की पूजा करने की एक विधि थी, लेकिन देवताओं का मान स्वयं यज्ञ ने ले लिया। धर्म को यज्ञ और होम बताने वाली घोषणा का प्रभाव हुआ कि लोग देवताओं को साधन मात्र मानने लगे। उन्हें यह विश्वास हो गया कि स्वर्ग प्राप्ति के लिए यज्ञ करना अत्यंत आवश्यक है। इसी बीच में उपनिषद काल का प्रादुर्भाव हुआ। उपनिषदों ने भौतिक विषयों को यह कहकर निकाल दिया कि उनका कोई स्थायी महत्व नहीं है। उन्होंने उन्हें निकृष्ट बताकर उनकी निंदा की। वास्तव में वेदों के कर्म कांड का रूप परिवर्तित हो गया और मनुष्य को जन्म मृत्यु की दास्ता से मुक्ति दिलाने के लिए, वाहनों और भवसागर से पार उतारने के लिए जल पोतों के रूप में उपनिषदों में पुनर्मूल्यांकन किया गया। उपनिषद काल के साधन की दृष्टि बाह्य इंद्रिय जन्य वस्तु परक जगत का भेदन करके आभ्यंतरिक जगत पर केंद्रित हो जाती है। उपनिषद काल के ऋषियों ने सर्वोच्च सिद्धांत की प्रकृति की सामूहिक रूप से पुष्टि इस प्रकार की है।
इस नाम रूप जगत की मूलभूत गंभीरता में एक ही शाश्वत स्थायी सत्य है, वह है परम सत्ता, परम ब्रह्म। उस परम ब्रह्म के बारे में ज्ञान योग के द्वारा ही सबसे अधिक ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। अतः तद विजिज्ञासस्व तद ब्रह्म। उसकी ही जानने की इच्छा करो, उसे ही जानो, वही ब्रह्म है। यही ब्रह्म विद्या है जिसकी उपनिषद वेदांत शिक्षा देते हैं। इसके अतिरिक्त उपनिषद ये भी घोषणा करते हैं कि वेद हालाँकि मुख्य रूप से मनुष्य द्वारा स्वर्ग प्राप्ति के लक्ष्य से संबंधित है, वे मुक्ति या मोक्ष प्राप्त करने की आधारभूत शिक्षा देते हैं। पर ब्रह्म की प्राप्ति केवल ब्रह्म विद्या या उसमें पारंगत हो जाने पर आश्रित नहीं है। वह अध्ययन, विद्वत्ता या पांडित्य की पहुँच से परे हैं। उसकी प्राप्ति उपासना से ही हो सकती है। यदि विद्वान अपनी पूर्ण विद्वता के साथ साथ उपासना में भी लीन हो जाता है तो उसका जीवन निसंदेह पवित्र है। ऐसे मुमुक्षुओं के समक्ष भगवान अपने वास्तविक तेजस्वी रूप में प्रकट होंगे। जीव और परमात्मा व्यष्टि और समष्टि के मध्य बंधन के बारे में जो घोषणा बृहदारण्यक उपनिषद में की गई है, उसका पालन करने का यह अर्थ है। ईशोस्य परम गति, ईशोस्य परमं संपदा, ईशोस्य परम लोक, ईशोस्य परमानंदम। परमात्मा की प्राप्ति ही जीव का सर्वोच्च लक्ष्य, सर्वोत्तम संपदा, सर्वश्रेष्ठ प्रगति, सर्वोच्च आनंद है। तैत्तिरीय उपनिषद में इस प्रकार उद्घोषणा की गई है। परमात्मा संतोष का स्रोत है, क्योंकि वे विशुद्ध भावना के रस स्वरूप हैं। उनको प्राप्त कर जीव आनंद मग्न हो जाता है। यदि हृदयाकाश में परमात्मा का प्रकाश नहीं है तो कौन मजा लेगा, कौन जीवित रहेगा? वही तो सबको आनंद देता है। भक्ति के बीज जो वेद संहिताओं में यत्र तत्र बिखरे हुए मिलते हैं, उपनिषदों में अंकुरित होते हैं और पुराणों में उनकी बहुत सी शाखाएँ फूलने फलने लगती हैं। सही अर्थों में भक्ति क्या है? भक्ति की प्रकृति क्या है? जब यह प्रश्न निर्णय के लिए सामने आता है, तब भी बहुत से लोग चक्कर में पड़ जाते हैं। सही अर्थों में भक्ति क्या है और क्या नहीं है, इसका भेद कर पाना असंभव है। भक्ति के अनंत स्वरूप हैं। केवल शुद्ध, नम्र, सहिष्णु शांत और प्रेमी आत्माएँ श्रेष्ठ साधु, भक्त, सदृश परमहंस ही इसकी शुद्धता और गहराई को समझ सकते हैं। अन्य लोगों के लिए किसी व्यक्ति में भक्ति का पता लगा पाना उसी प्रकार कठिन है, जिस प्रकार चट्टान में कोमलता, अग्नि में शीतलता या नीम में मिठास का पता लगाना। भक्त को भगवान अपने जीवन से भी अधिक प्रिय होता है और भगवान भी उसी प्रकार उससे प्रेम के सूत्र में बंधे रहते हैं। कुछ महापुरुष तो यहाँ तक कह डालते हैं कि भक्त तो भगवान से भी बढ़कर है। किसानों को समुद्र की अपेक्षा बादल अधिक प्यारे लगते हैं। हालाँकि बादल समुद्र से ही पानी प्राप्त करके उनके खेतों में वर्षा करते हैं। समुद्र प्रत्यक्ष रूप से उनकी फ़सलों के लिए पानी नहीं बरसाता है। इसी वजह से तुलसीदास जी ने भक्त और भगवान के मध्य संबंध का सुंदर वर्णन किया है। मोरे मन प्रभु अस विश्वासा, राम ते अधिक राम कर दासा। बादल समुद्र की दया, प्रेम और वैभव तथा वायुमंडल का सौरभ लाते हैं और संपूर्ण पृथ्वी पर उनकी वर्षा करते हैं। उसी प्रकार भक्त जहाँ भी जाते हैं, वहाँ भगवान के इन महान गुणों का गुणानुवाद करते हैं और संपूर्ण वातावरण को भगवतमय बना देते हैं। जिस प्रकार सोना खानों में से खोद कर निकाला जाता है, उसी प्रकार ये गुण भी मनुष्य में देवत्व के अंश के रूप में रहते हैं। दुर्वासा ऋषि एक दिन अम्बरीश के दरबार में उनकी भक्ति की परीक्षा करने के लिए आए। इस हेतु उन्होंने अम्बरीश को नाश होने का श्राप दे दिया। लेकिन भगवान के सुदर्शन चक्र ने जो अपने भक्तों के हृदय से भय दूर कर देता है, दुर्वासा ऋषि के श्राप को नष्ट कर दिया और पृथ्वी के कोने कोने तक उनका पीछा करता रहा। वे पहाड़ी, घाटी, झील, नदी सभी जगह भागते फिरे। उन्होंने सातों समुद्रों को पार कर किया। स्वर्ग में शरण लेने की कोशिश की, लेकिन नहीं मिली, क्योंकि भगवान के भक्त का शत्रु कहीं भी शरण नहीं प्राप्त कर सकता है। अंत में विवश होकर वे बैकुंठ गए और नारायण के चरणों पर गिर पड़े और बेचैन होकर पश्चाताप करने लगे। फिर भी भगवान ने यही घोषणा की कि वे हमेशा भक्त का साथ देते हैं। वे ऐसे भक्त को संरक्षण देना कभी भी नहीं छोड़ेंगे जो उनमें विश्वास रखता है और केवल उन्हीं की शरण में रहता है।
मैं भक्तों के पीछे उसी प्रकार रहता हूँ जिस प्रकार बछड़ा गाय के पीछे रहता है, क्योंकि वह भक्त मेरे भगवान के लिए इस संसार की सभी चीजें त्याग देता है। एक बार श्री कृष्ण ने उद्धव जी से कहा था, तप, ज्ञान, वैराग्य, योग, धर्म, व्रत, तीर्थाटन करने से जो पुण्य प्राप्त होते हैं वे मेरे भक्तों को बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। विचार कीजिए, सच्ची भक्ति का कितना महत्व है। इसके जरिए एक चांडाल भी ब्राह्मण से श्रेष्ठ बन सकता है। भक्तिहीन ब्राह्मण भक्ति संपन्न चांडाल से निकृष्ट होता है। क्या इसका विस्तृत वर्णन पुराणों में नहीं किया गया है? इसी तथ्य का वर्णन नेति नेति कहकर किया गया है, अर्थात न यह है न वह है। ऐसे ब्रह्म को वाणी की पहुंच से परे और मन की समझ से परे बताया गया है। इंद्रियों, मन और बुद्धि द्वारा उस तक पहुंचा नहीं जा सकता है और उसे प्राप्त नहीं किया जा सकता है। ऐसी परम सत्ता का आभास वे लोग कर सकते हैं जो उसके ध्यान में लीन होकर अनुभूति प्राप्त करते हैं। भक्ति इसका बोध आसानी से कराती है। भक्ति के द्वारा पूर्ण परमानंद प्राप्त करता है। पुराणों में वर्णन मिलता है कि भगवान निर्गुण निर्विकार ही नहीं है, अद्वितीय ब्रह्म है, चित्त स्वरूप हैं और सृष्टि के निर्माता हैं। वे उच्च, महान और आकर्षक गुणों के निधान भी हैं। जो भी सुंदर और प्रेममय हैं उसमें वे व्याप्त हैं, उसकी वे गति हैं। वे दलितों को उठाते हैं, शक्ति प्रदान करते हैं और उनका परिष्कार करते हैं। जो अव्यक्त निर्गुण ब्रह्म ज्ञान मार्ग की चरम सीमा पर ही पहुंचने से ज्ञेय है, उसे संवेदनशील व्यक्ति महान दुख और कष्ट उठाए बिना समझ नहीं सकता है। यही कारण है कि पुराण भगवान के निर्गुण रूप की अपेक्षा सगुण रूप का विस्तार पूर्वक निरूपण करते हैं। पहले साधक को भगवान के सगुण रूप से संबंधित साधना करनी होती है। इससे उसमें चित्त की एकाग्रता पैदा होगी और बाद में स्थूल से सूक्ष्म की ओर की विधि द्वारा वह अपने मन को निर्गुण ब्रह्मण में लीन कर सकता है। यह मृग तृष्णा प्यासे आदमी को तालाब से दूर ले जाकर छोड़ देती है। फिर वह घूम घुमाकर उस स्थान पर आ जाता है जहां पीने के लिए पानी उपलब्ध है। तालाब के पास पहुंचकर वह पानी पाने लायक हो जाता है।
और अपनी प्यास बुझा लेता है। इसे स्थूल सौरंभिका न्याय कहते हैं। उसी प्रकार मुमुक्ष में भी निर्गुण उपासना की इच्छा अवश्य होती है। भगवान जो कि भक्तों के सखा हैं, वही रूप धारण करते हैं जिसकी साधु महात्मा खोज करते हैं। वे उन्हें उदार हृदय से धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष चारों पुरुषार्थ प्रदान करते हैं। जय साई राम।